महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना मामलों को देखते हुए सरकार ने 31 मई तक लॉकडाउन की घोषणा कर दी। इस कंडीशन में एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री जो थी पूरी तरीके से ठप्प पड़ गई। एंटरटेनमेंट के हब माने जाने वाले मुंबई की अब कई शूटिंग जो मशहूर लोकेशंस पे होनी चाहिए, जैसे कि film city, Bhajanlal studio, Ramdev studio, इन सभी पर ताले लगे हैं। कभी जिन लोकेशंस पर दिन रात शूटिंग हुआ करती थी वहाँ अब इक्का दुक्का लोगों के अलावा कोई भी नज़र नहीं आ रहा। ऐसे में टीवी इंडस्ट्री को महज पंद्रह दिन में करीब साढ़े छः करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। दैनिक भास्कर से बातचीत करते हुए इस इंडस्ट्री के जाने माने एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर शुभ उपाध्याय ने बताया कि महाराष्ट्र सरकार की गाइडलाइन से सबसे बड़ा नुकसान एंटरटेनमेंट, खासकर टीवी इंडस्ट्री को हुआ है। इंडस्ट्री में हर दिन करीब एक लाख वर्कर्स डेली वेजेस पर काम करते हैं। स्पॉटमैन से लेकर ड्रेस वाले तक, सेटिंग वाले से लेकर लाइटमैन तक, इनके पास अब कोई भी काम नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर शूटिंग मुंबई के बाहर शिफ्ट हो गई है। कोई गोवा गया तो कोई हैदराबाद तो कोई उत्तर प्रदेश। शुभ आगे बताते हैं कि मायानगरी के नाम से मशहूर मुंबई की बड़ी बड़ी लोकेशंस पर पिछले साल जैसा हाल हो गया है। इंडस्ट्री के मजदूर फिर से अपने घर लौट रहे हैं। निर्माता भी यहाँ के लोगों को दूसरे लोकेशन पर नहीं ले जा रहे, वे केवल लोकल वर्कर से काम वहाँ पर निकलवा लेंगे। एक बड़ा डेली शो बनता है तो उसका प्रतिदिन का प्रोडक्शन कॉस्ट लगभग साढ़े तीन से चार लाख रुपए होता है। छोटे से छोटे शो का प्रोडक्शन कॉस्ट हर दिन का लगभग एक लाख रुपए होता है। जितना बड़ा शो उतना बड़ा नुकसान। मेरे हिसाब से सिर्फ पंद्रह दिन में टीवी इंडस्ट्री को तकरीबन साढ़े छः करोड़ का नुकसान हो चुका है। ऐसे में सरकार को फिर से शूट शुरू करने की अनुमति दे देनी चाहिए। जिन निर्माताओं ने अपने शो के लिए सेट बनवाए हैं उन्हें लॉकडाउन से काफ़ी नुकसान झेलना पड़ रहा है। एक तरफ जहां वे अपने शो चलाने के लिए दूसरे शहरों की लोकेशन में पैसा लगा रहे हैं, वहीं मुंबई में पहले से मौजूद सेट का किराया भी उनको देना पड़ रहा है। मुंबई की शूटिंग लोकेशंस पर किराया प्रतिदिन के हिसाब से लगाया जाता है। ये तकरीबन पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक होता है। जो शो है जिनकी शूटिंग कहाँ चल रही है, जैसे कुमकुम भाग्य गोवा में चल रही है, इमली की हैदराबाद में, आपकी नज़रों ने समझा गोवा, साथ निभाना साथिया गुजरात, गुम है किसी के प्यार में दिल्ली, हमारी वाली गुड न्यूज़ हरियाणा, क्यों रिश्तों में कट्टी बट्टी सूरत, इंडियन आइडल ट्वेल्व की शूटिंग इस समय दमन में चल रही है। अब इस कोरोना लॉकडाउन को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में भी ये लॉकडाउन और ज़्यादा बढ़ सकता है। ऐसे में इस नुकसान की भरपाई किस तरीके से होगी वो कोई नहीं जानता। बॉलीवुड के बाद टीवी इंडस्ट्री को भी इतना बड़ा घाटा एक बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि डेली वेजेस के वर्कर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है और ऐसे में फिर उनको घर लौटना ही सही लगता है।